एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है वो जो गू फैमिली का नया बंदा होता है वो वहाँ आ रहा होता है। पैट्रिच उस एल्डर से कह रहे होते हैं कि हमारे फैमिली ने हमेशा तुम्हें अपना समझा, लेकिन फिर भी तुम हमारे फैमिली को धोखा देकर वहाँ पर क्यों चले गए? एल्डर कह रहा होता है कि देखिए, आपने एक आउटसाइडर को वाइस प्रेसिडेंट बना दिया और आप मुझसे ये सब पूछ रहे हैं। वैसे मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मैं इस नए एल्केमिस्ट गिल्ड का कुछ भी हूँ, लेकिन आपके गिल्ड का कुछ भी नहीं लगता हूँ, इसीलिए आपका इतना हक नहीं बनता है कि आप मुझसे ऐसे क्वेश्चन आंसर कर सके। क्विंग उससे कहता है कि तुम्हें नहीं पता है कि प्रॉब्लम्स खुद से कैसे ढूंढे जाते हैं और एक जगह से दूसरी जगह जाकर तुम्हें आखिर क्या ही फ़ायदा हो जाएगा। ये बात उस एल्डर को अच्छी नहीं लगती और वो कहता है, क्विंगयून, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगा। तभी वो जो गू होता है, वो कहता है, ये क्विंगयून, तुमसे वापस मिलकर बहुत अच्छा लगा, लेकिन तुम्हें देखकर मैं शौक हूँ। जो चीटी डूम्सडे टाउन में आया था, वो एल्केमिस्ट गिल्ड का वाइस प्रेसिडेंट बन चुका है। कमाल की बात है। क्विंग अपने स्पेशल डिवाइन आइस का इस्तेमाल करता है और जैसे ही वो इसका इस्तेमाल करता है, वो उन बंदों के अंदर देख सकता है और ये जो गू होता है, इसका ऑरा बाकी सभी लोगों के ऑरा से बिल्कुल अलग होता है। क्योंकि उसे कह रहा होता है, तुम एक धोखेबाज हो, तुम भले ही सिक्स्थ रैंक एल्केमिस्ट में प्रमोट हो चुके हो, लेकिन तुम्हारा जो वॉइड फ्लेम है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, लेकिन अभी भी तुम्हारे अंदर फायर की कमी है। उस गू को ज़रा भी अच्छा नहीं लगता ये क्विंगयून का ये बात। वो कह रहा होता है, तुम मरना चाहते हो क्या? इसे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है, ये अपनी पावर को बढ़ाता है और इधर हमें ये दिखाया जाता है कि इसकी स्पिरिट बाहर नहीं निकलती है। असल में इसका जो फ्लेम होता है वो इसके स्पिरिट में ढक चुका होता है और वही मतलब आप इसे वॉइड फ्लेम का स्पिरिट कह सकते हैं, बाहर निकलता है। और वो क्विंगयून पे हमला करने जा रहा होता है, लेकिन उससे पहले स्वॉर्ड एल्डर बीच में आ चुके होते हैं और वो उस स्पिरिट फ्लेम का एक हाथ उड़ा डालते हैं एक ही बार में। वो गू कह रहा होता है कि तुम तुम आखिर इसे बचा क्यों रहे हो? लेकिन जो स्वॉर्ड एल्डर होते हैं वो कह रहे होते हैं, देखो ये एक्सिलर फील्ड हमारे एल्केमिस्ट यूनियन का है और तुम यहाँ पर ऐसे ही नहीं आ सकते हो। इस बात को सुनने के बाद वो घू जोर जोर से हंसने लगता है और कह रहा होता है, क्या ये फील्ड ऑफ एक्सिलर्स तुम्हारा है? मुझे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता है। पैट्रिच को गुस्सा आ रहा होता है और वो कह रहे होते हैं, तुमने हमारे फैमिली को धोखा दिया, अब तुम ये एक्सिलर फील्ड हमसे लेना चाहते हो। इधर ये कह रहा होता है, देखो ज्यादा मुझे परेशान मत करो, वरना तुम्हें पता है तुम्हारे साथ क्या होने वाला है। चलो हम लोग एक शर्त लगाते हैं। पैट्रिच उससे कहते हैं, किस तरीके की शर्त की तुम बात कर रहे हो? वो गू कहता है, जाहिर सी बात है, हम एल्केमी की शर्त लगाने की बात कर रहे हैं। पैट्रिच इस बात के लिए मान जाते हैं और वो कहते हैं, चलो ये तो बहुत अच्छी बात रहेगी। वो गू कहता है, ठीक है, आज से ठीक तीन दिन बाद ये एल्केमी कंपटीशन होने वाला है तुम्हारे स्टूडेंट और मेरे स्टूडेंट के बीच में। और वो क्विंगयून से कह रहा होता है, क्या हुआ प्रेसिडेंट, आप डर चुके हैं क्या? क्विंग कहता है, नहीं कोई ऐसी बात भी नहीं है, अब तुम ये गैम्बल खेल ही रहे हो, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं बनता है कि तुम जीतोगे तो तुम्हें रिवॉर्ड मिलेगा, लेकिन हारने पर कोई पनिशमेंट नहीं मिलेगी। गू कहता है, आखिर तुम क्या कहना चाहते हो? क्विंग उसे बताने लगता है कि हारने पर भी तुम्हें कुछ सजा तो मिलनी ही चाहिए, वरना इस गैम्बल का क्या फायदा होने वाला है। ये जो गू होता है ये मुस्कुरा रहा होता है और कह रहा होता है, लगता है प्रेसिडेंट ये को अपने ऊपर पूरा भरोसा है कि यही जीतने वाले हैं। अच्छा चलो ये बताओ, अगर मैं जीता तो मुझे क्या मिलने वाला है? क्विंग कहता है, ये तो ज़ाहिर सी बात है, तुम्हें ये एक्सिलर फ़ील्ड मिलेगा। तो ये कहता है, क्या? बस इतना ही। तब मैं इसमें ऐसे पार्टिसिपेट नहीं करने वाला हूँ। क्विंग उससे कह रहा होता है, लगता है तुम डर गए हो और इतना बड़ा गैम्बल खेल रहे हो और तुम्हें डर लग रहा है तो खैर जाने दो, मत खेलो। क्योंग्यून उससे एक आखिरी बार पूछता है, बताओ, तुम शर्त लगाना चाहते हो या फिर नहीं लगाना चाहते हो? वो कहता है, ठीक है, मैं वादा करता हूँ तुमसे, बिल्कुल ऐसा ही होने वाला है। उसके बाद ये अपने एक स्टूडेंट को बाहर निकालता है और कह रहा होता है, मेरी तरफ़ से ये खेलने वाला है। क्विंग कह रहा होता है कि तुम तो बहुत ज़्यादा डरपोक निकले, तुम खुद नहीं खेल रहे हो, तुम बल्कि अपने एक स्टूडेंट को बाहर बुला रहे हो, लेकिन ये कोई ऐसा वैसा स्टूडेंट नहीं होता है। ये होता है एक बिल्कुल ही अलग स्टूडेंट और वो जो गू था, वो क्विंगन को कह रहा होता है कि मुझे यकीन है कि तुम इससे पहले भी ज़रूर मिले होगे। अगर आपको याद है कि ये क्विंग से कहाँ मिला था तो आप ज़रूर कमेंट में बताएँ। और क्विंग उसे देखने के बाद एकदम हैरान हो जाता है, क्योंकि उसका पूरा चेहरा बदल चुका होता है। वो उस गू से पूछ रहा होता है कि तुमने इसके साथ क्या किया है? प्रेसिडेंट, क्या आप देख नहीं सकते हैं? अब वो मेरे फायर का एक क्लोन बन चुका है। फिर ये अचानक से ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है और कह रहा होता है, चलो देखा जाए, तुम्हारा एल्केमी लेवल ज़्यादा हाई है या फिर तुम्हारे फ्रेंड का एल्केमी लेवल ज़्यादा हाई है। ये तो बिल्कुल वैसा ही रहेगा कि तुम दोनों एक दूसरे को मार डालोगे। <laughs> और ये कहने के बाद वो अपने उस स्टूडेंट के साथ जाने लगता है। असल में वो बंदा पूरी तरीके से गू के कंट्रोल में होता है। क्विंग को बहुत गुस्सा आ रहा होता है। वो जाने वाला होता है, लेकिन स्वॉर्ड एल्डर आके उसे रोक देते हैं। क्विंग कह रहा होता है, मैं इनमें से किसी को भी नहीं छोड़ने वाला हूँ। अब सीन चेंज होता है। तीन दिन बाद का सीन हमें दिखाया जाता है। यहाँ सभी लोग काफ़ी खाली होते हैं, कोई दिख ही नहीं रहा होता। इधर दो लोग बात कर रहे होते हैं कि प्रेसिडेंट आज कंपटीशन में हिस्सा लेने वाले हैं। तभी एक बंदा तूफ़ान की तरह आता है, दौड़ते दौड़ते कह रहा होता है कि तुम लोग अभी बात ही कर रहे हो, चलो कंपटीशन अब शुरू होने वाला है। इधर हमें कंपटीशन वाली जगह को दिखाया जाता है जहाँ पर सारी भीड़ इकट्ठा हो चुकी होती है और इस तरफ़ दोनों पार्टीज़ बैठी हुई रहती है और एक दूसरे को बदनाम कर रही होती है। क्विंग इधर कह रहा होता है कि मैं तुम्हारे जैसा बेशरम नहीं हूँ जो कि कुछ भी कर सकता है। इस बात को सुनने के बाद इसे बहुत गुस्सा आ रहा होता है और ये सोच रहा होता है कि इसकी जबान तो बहुत चलती है, चलो देखता हूँ कि तुम इसे जीतते कैसे हो। और फिर ये कहता है चलो अब शुरू किया जाए, लेकिन क्विंग कहता है नहीं रुको, अभी तो ट्विस्ट लाना बाकी है। दूसरे बंदे कह रहे होते हैं क्या हुआ क्विंग, जल्दी करो और इसे स्टार्ट करो। क्विंग कहता है जरा एक मिनट रुको तो सही, मैं कुछ और भी तुम लोगों को दिखाना चाहता हूँ। वो निकालता है अपना सामान तो इसे देखकर ये हैरान हो जाता है और कह रहा होता है सिक्स हैंड आई, ये वही हाथ होता है जो क्विंग को डेजर्ट में पड़ा मिला था, आपको तो ये याद ही होगा। अब क्विंग उसके सामने शर्त ये रखता है कि अगर क्विंग जीता तो वो जो गू है वो अपना दायां हाथ काट कर क्विंग को दे देगा, और अगर वो जीतता है तो क्विंग उसे ये सिक्स आई मैजिक आर्म दे देगा। और वो उसे ये भी कह रहा होता है कि तुम्हें तो पता ही है कि आखिर इसकी वैल्यू कितनी ज़्यादा है और बाकी सभी लोगों से ज़्यादा अच्छा तो तुम्हें को पता होगा। और वो मनी मन में सोच रहा होता है ये सिक्स आई मैजिक आर्म भी पक्का इन्हीं में से किसी ने बनाया होगा। ये भी शर्त के लिए राजी हो चुका होता है क्योंकि इसे पता होता है कि उस मैजिक आर्म की कीमत कितनी ज़्यादा है और उसकी वैल्यू किसी से कम नहीं है, बल्कि बहुत ताकतवर मैजिकल वेपन है। लेकिन क्विंग उसे फिर से चिढ़ाने लगता है और कह रहा होता है तो तुम ये समझते हो कि तुम्हारे हाथ किसी काम के नहीं है। अगर मैं तुम्हारी जगह रहता तो मैं ये कहता कि ये मैजिक आर्म मेरे आर्म से ज़्यादा कीमती बिल्कुल भी नहीं है। सभी लोग ज़ोर ज़ोर से ताली मारने लगते हैं और कह रहे होते हैं, वाह प्रेसिडेंट, ये वाह, आपने तो हैप्पी वाली कॉमेडी कर दी, मज़ा आ गया सुन के। वैसे समझ नहीं आया तो कोई दिक्कत नहीं है। और इधर क्विंग सभी लोगों से कह रहा था, आप सभी लोगों ने सुना ना कि इसने शर्त लगा लिया है, अगर मैं जीता तो ये अपना दायां हाथ काट कर मुझे दे देगा। अब जब कंपटीशन खत्म हो जाएगा तो ये कोई ट्रिक का इस्तेमाल करेगा। कोई भी इस बात को बिल्कुल भी मत भूलना, ना इसके झांसे में आना। ये गुस्से में होता है और कह रहा होता है कि बस तुम्हारा बहुत हो गया, मैं अपने वादे पर हमेशा खड़ा उतरता हूँ, मैं कभी भी अपने प्रोमिसेस को नहीं तोड़ता हूँ, बस तुम अब कंपटीशन शुरू करो। अब कंपटीशन शुरू होने वाला है। पैट्रिच हमें कंपटीशन के रूल्स बता रहे हैं जो बहुत ज़्यादा सिंपल है। सबसे पहले तो इन्हें एक फिफ्थ ग्रेड के एक्सिलर को बनाना है और उसे रिफाइन करना है, जो कि ज़्यादा मुश्किल वाला काम नहीं है। हाँ, बस इसमें टाइम लगता है और फिर उसे फिफ्थ को सिक्स्थ ग्रेड में कन्वर्ट करना है और बस इतने नॉर्मल से स्टेप्स होते हैं। और इधर हमें दिखाया जाता है कि इन्हें सारी सामग्री इंग्रेडिएंट्स मतलब दे दी गई होती है। क्वीन को भी दी जाती है और इस बंदे को भी दी जाती है। और अब कंपटीशन शुरू हो चुका है। ये तो आराम से चाय के मज़े लेते हुए सोच रहा था कि वैसे भी प्रेसिडेंट ये कहाँ जीतने वाला है। और फिर इधर पैट्रिश कह रहे होते हैं इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन देखने में मज़ा आएगा। लेकिन इधर हमें क्वीन को दिखाया जाता है जिसे कुछ भी घबराहट नहीं होती है। ये सबसे पहले तो एक अलग फायर का इस्तेमाल करता है। ये बिल्कुल एक अलग फायर होती है जिसे किसी ने नहीं देखा होता अभी तक। इस फायर को देखने के बाद ये भी हैरान होता है कि आखिर ये किस तरीके की फ्लेम है। और ये उस एल्डर से पूछ रहा होता है कि तुम मुझे बता क्यों नहीं रहे हो, ये किस तरीके का फ्लेम है और वो इसका इस्तेमाल कैसे कर पा रहा है। वो एल्डर ने भी इसे पहली बार देखा होता है और कह रहा होता है कि मुझे नहीं पता, मैंने आज से पहले कभी भी इस टाइप का फ्लेम नहीं देखा है। और इधर जब उस फ्लेम की पावर पैट्रिच महसूस कर रहे होते हैं तो उनकी पूरी हड्डियां कांप चुकी होती है। एल्डर से कह रहे होते हैं कि ये क्या है, लेकिन एल्डर को भी नहीं पता रहता क्योंकि ये एक एंशिएंट फ्लेम है। और इधर सभी लोग बात कर रहे होते हैं कि लगता है प्रेसिडेंट ये जीतने वाले हैं क्योंकि वो ज़्यादा ताकतवर लग रहे हैं। लेकिन इधर इसे बहुत गुस्सा आ रहा होता है कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है। इधर हमें दिखाया जाता है क्विंग को, जिसने एक्सिलर को तैयार कर लिया होता है, वो भी बहुत कम वक्त में। इसे देखकर ये इनके मुंह फटे का फटा ही रह जाता है कि ऐसा कैसे हो सकता है। ये दोनों भी हैरान होते हैं। पैट्रिच पूछ रहे होते हैं कि कितना वक्त लगा। एल्डर बताते हैं कि बहुत कम वक्त लगा, मैंने ऐसा पहले कभी नहीं देखा है। और इधर क्विंग एक्सिलर रेडी कर चुका होता है। एपिसोड हमारा यहीं पे खत्म होता है, लेकिन अभी आगे और भी ट्विस्ट एंड टर्न्स हैं। और हाँ, आज रात में एक नया कॉमिक भी शुरू करने वाला हो तो उसे भी अपना प्यार ज़रूर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।